Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 12 January 2023 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली हेडिंग है जो प्रमुखता से प्रकाशित की गई है कि संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत पर सवाल। देखिए, तिरासीवें 83 जो अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का सम्मेलन राजस्थान के जयपुर में हो रहा है, जिसकी अध्यक्षता जो लोकसभा अध्यक्ष हैं ओम बिरला कर रहे हैं, उसमें यह बात बोली गई है। केशवानंद भारती मामले का हवाला देते हुए जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़, उन्होंने कहा है कि न्यायपालिका संसद की संप्रभुता से समझौता नहीं कर सकती है। अब ये पूरा मामला है क्या, यानी कि केशवानंद भारती मामला है क्या? केशवानंद भारती ने बोला था कि संसद को किसी भी कानून को चेंज करने का अधिकार नहीं है, ये उन्होंने बोला था केशवानंद भारती ने। और उन्होंने आगे ये इसमें न्यूज में ये बताया कि जो धनखड़ हैं उन्होंने 1973 के केशवानंद भारती मामले के ऐतिहासिक फैसले पर सवाल भी उठाया। अगर कोई प्राधिकरण संविधान में संशोधन करने की संसद की शक्ति पर सवाल उठाएगा तो यह कहना मुश्किल होगा कि हम लोकतांत्रिक देश हैं, क्योंकि किसी भी देश की संसद ही उसके लोकतंत्र का मंदिर होता है। आगे उन्होंने बताया कि जो केशवानंद भारती मामला था उस फैसले से वे सहमत नहीं हैं, जिसमें यह कहा गया था, यानी कि केशवानंद भारती मामले में यह कहा गया था कि संसद संविधान में संशोधन कर सकती है लेकिन इसकी मूल संरचना में नहीं। संविधान में संशोधन, संशोधन कर दे लेकिन जो उसका मेन पॉइंट है उस पर चेंजमेंट नहीं कर सकती है। और उन्होंने कहा कि न्यायपालिका संसद की संप्रभुता में हस्तक्षेप नहीं कर सकती है। उन्होंने कहा कि सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति पर संवैधानिक संशोधन, ये धनखड़ की लैंग्वेज है कि सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति पर संवैधानिक संशोधन और संबंधित राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्त आयोग को रद्द करने सहित कई संवैधानिक संशोधनों को अलग करने के लिए बुनियादी संरचना सिद्धांत आधार बन गया है। और यानी कि कुल मिला के इस न्यूज में यह बताया गया है कि केशवानंद भारती ने यह बोला था कि किसी भी जो कानून है उसको चेंज किया जा सकता है, उसमें थोड़ा सा संशोधन किया जा सकता है, लेकिन अगर आप सोचें कि उस पूरे कानून को हटा दें या उस कानून को बदल दें, ऐसा नहीं हो सकता है और संसद के पास ये अधिकार नहीं है। तो वही जगदीप धनखड़ कह रहे हैं कि संसद के पास ही तो सब कुछ अधिकार है, क्योंकि लोकतंत्र का मंदिर ही उसे बोला जाता है, पब्लिक चुनती है अपने नेताओं को जो संसद में उनको रिप्रेजेंट करते हैं। तो अब देखिए आगे क्या इसमें जब ये टॉपिक उठा है तो कहाँ तक जाएगा। उसके बाद नई न्यूज़ है, यानी नेक्स्ट न्यूज़ है कि तीन नई मल्टी कोऑपरेटिव सोसाइटी के गठन को स्वीकृति दे दी गई है।
देखिए, सहकारिता क्षेत्र में तीन नई मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी का गठन किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल ने बुधवार को सहकारिता मंत्रालय के इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस फैसले से देखिए फर्क क्या पड़ेगा। इस फैसले से जो ग्रामीण क्षेत्र हैं जहां पर मांग के आधार पर जो खेती है उसको बल मिलेगा, यानी जिस चीज की डिमांड ज्यादा होगी उसकी खेती वहां पर ज्यादा होगी ताकि उचित धन या उचित लाभ मिल सके। वहीं फसलों की उत्पादकता बढ़ाने में भी मदद मिलेगी। किस तरीके से नई टेक्नोलॉजी अपनाई जाए इन सब पर फोकस किया जाएगा। इससे सहकारिता की निचली इकाई प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी से लेकर शीर्ष सहकारी संस्था भी साझेदार की तरह ही काम कर सकेगी। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। आपदाग्रस्त जोशी मठ में नहीं टूटेंगे घर, नजीर बनेगा पुनर्वास। ये स्टेटमेंट दिया है वहां के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने। उन्होंने बोला है कि सरकार ने कहीं पर भी किसी भी घर को ना तो तोड़ने का कोई निर्णय लिया है और ना ही ऐसा कदम भविष्य में उठाया जाएगा। अगर सिचुएशन बहुत ही खराब होगी, यानी कि अपरिहार्य स्थिति में ही ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की जाएगी और ध्वस्तीकरण भवन स्वामी की सहमति से होगा, उनके लिए उनको मुआवजा दिया जाएगा जो बाजार मूल्य पर तय किया जाएगा। अब उन्होंने सभी कार्यक्रम रद्द करके वो जोशीमठ पहुंचे और उन्होंने सुरक्षा की दृष्टि से जिन परिवारों को अन्यत्र स्थानांतरित किया जाना है, यानी दूसरी जगह शिफ्ट किया जाना है, वहां उनके लिए बेहतर व्यवस्था सुनिश्चित कराने के लिए एक एडवाइजरी भी जारी करी और मुख्य सचिव को निर्देश दिए कि प्रभावितों के पुनर्वास के लिए हितधारकों के सुझावों के आधार पर इतनी बेहतर व्यवस्था की जाए, यानी कि जो कैंप वगैरह में रह रहे हैं लोग उनके लिए इतनी अच्छी व्यवस्था की जाए कि ये देश के लिए नजीर बन जाए। और यहाँ पर 3000 परिवारों को 4500 करोड़ रुपए की सहायता मुहैया करा दी गई है, यानी कि उनको फंड रिलीज कर दिया गया है। जोशीमठ वाली घटना आपको पता होगी क्योंकि लगभग 3 या 4 दिन से हम लगातार इस न्यूज को डिस्कस कर रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है प्रधानमंत्री मोदी का स्टेटमेंट, जिसमें उन्होंने बताया है कि नए भारत को प्राइवेट सेक्टर की ताकत पर भी पूरा भरोसा है। अब एक स्थिति थी जब गवर्नमेंट सेक्टर को ज़्यादा प्रोत्साहित किया जाता था, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस समय प्राइवेट सेक्टर को भी बढ़ावा देने में जुटे हुए हैं। गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली और सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी विशिष्ट रूप से इस सम्मेलन में शामिल हुए थे। और इसमें यह भी बताया गया कि बैंकिंग सेक्टर के रिकैपिटलाइजेशन से जुड़े जीएसटी के रूप में one nation one tax, corporate tax, pension fund के टैक्स छूट, ऑटोमोबाइल ऑटोमेटिक 100 प्रतिशत एफडीआई, छोटी छोटी गलतियों को नजरअंदाज करने जैसे अनेक रिफॉर्म्स के माध्यम से हमने इन्वेस्ट के रास्ते यानी कि इन्वेस्टमेंट के रास्ते को कई तरह से खोलने की कोशिश की है, यानी कि उनकी राह में जो रोड़े थे उनको हटाने की कोशिश की है। आज का नया भारत अपने प्राइवेट सेक्टर की ताकत पर भी उतना ही भरोसा करता हुए आगे बढ़ रहा है जितना हमने डिफेंस, माइनिंग और स्पेस जैसे अनेक क्षेत्रों में भी प्राइवेट सेक्टर के लिए रास्ते खोल दिए हैं। यह बात प्रधानमंत्री मोदी दो दिवसीय ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट के वर्चुअल शुभारंभ पर बोल रहे थे, जिसमें कई देशों के प्रतिनिधियों को आमंत्रित किया गया है। इसमें उन्होंने एक स्टेटमेंट और भी दिया कि भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनेगा भविष्य में। मोदी ने यह भी कहा कि भारत ही, ही नहीं, दुनिया की हर संस्था, दुनिया की हर विशेष भारत विशेषज्ञ भारत की मजबूत होती अर्थव्यवस्था को वैश्विक अर्थव्यवस्था में चमकते सितारे के तरीके देख रहे हैं। आज भारत विश्व की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था है। आगामी चार पांच वर्षों में भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी। यह वैश्विक पटल पर भारत का दशक नहीं बल्कि भारत की शताब्दी है। नेक्स्ट न्यूज पर देख आते हैं। डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए 2600 करोड़ रुपए की योजना। देखिए, डिजिटल जो लेन देन है वो ये हमारी जो गवर्नमेंट है जब से नोटबंदी की गई थी तब से ही वो डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देना चाहती है। इसके लिए डिजिटल करेंसी लॉन्च की गई आरबीआई द्वारा, यूपीआई को बढ़ावा दिया जा रहा है, कैशलेस इंडिया की तरफ बढ़ाने की योजना है और इसके लिए बुधवार को केंद्रीय कैबिनेट ने 2600 करोड़ रुपए की योजना को मंजूरी भी दे दी है। यह योजना रुपे कार्ड और छोटे छोटे लेन देन के लिए भीम यूपीआई को प्रोत्साहन देगा। इसमें मौजूदा भारत मौजूदा जो वित्तीय वर्ष है उसमें ई कॉमर्स लेन देन तथा पॉइंट ऑफ सेल यानी पीओएस को बढ़ावा देने के लिए बैंकों को वित्तीय मदद प्रदान की जाएगी। इस फैसले में इस बारे में फैसला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में लिया गया है। 2600 करोड़ रुपए की सहायता से एक मजबूत डिजिटल भुगतान इकोसिस्टम बनाने में भी काफी मदद मिलेगी। सरकार की ओर से जारी बयान में कहा गया कि यह योजना यूपीआई लाइट एवं यूपीआई 123 पे को भी किफायती और यूजर्स फ्रेंडली डिजिटल पेमेंट के माध्यम के रूप में बढ़ावा देगी। नेक्स्ट न्यूज है कि जल्द ही 10 देशों के प्रवासी भारतीय यूपीआई के जरिए भेज सकेंगे पैसा। अभी तक भारत ने यूपीआई को लेकर दो देशों से समझौता किया है, आपको पता होगा, पहला है भूटान और दूसरा है नेपाल। लेकिन अब जितने भी प्रवासी भारतीय दूसरे देशों में रहते हैं वो यूपीआई के जरिए आसानी से अपने घरों में या फिर कोई अगर मदद करना चाहते हैं किसी की तो उसको भेज सकें पैसा। इसके लिए यूपीआई को और बेहतर बनाया जाए दूसरे देशों से संपर्क करके। तो इसके लिए 10 देशों से बात चल रही है, जिसमें ब्रिटेन, कनाडा, अमेरिका, संयुक्त अरब अमीरात जैसे कई देशों को शामिल किया गया है। और इसमें आपको पता होगा कि जो यूपीआई है इसके लिए संस्था है NPCI, national payment corporation of India, जो इस पर कार्य कर रहा है। यूपीआई जिसका फुल फॉर्म होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, जो हमने पिछले ही दिनों पूरा डिटेल से डिस्कस किया है, आप वीडियो देख सकते हैं दैनिक जागरण के, आप रेगुलर वीडियो देखा करिए जो डिस्कशन किया जाता है उसमें छोटे-छोटे पॉइंट आपको डिटेल से बता दिए जाते हैं जो एग्जाम में मदद करते हैं। तो एनपीसीआई में ने एक परिपत्र में कहा कि उसे प्रवासियों को यूपीआई प्लेटफॉर्म के जरिए लेन देन के लिए अंतर्राष्ट्रीय मोबाइल नंबरों का उपयोग करने की अनुमति देने को लेकर अनुरोध मिलते रहते हैं। इसको देखते हुए ही एनपीसीआई ने यानी कि national payment corporation of India ने 10 जनवरी के परिपत्र में यूपीआई की सुविधा दे रहे प्रतिभागियों में से 30 अप्रैल तक व्यवस्था बनाने को कहा है। चलिए नेक्स्ट न्यूज है, विकासशील व गरीब देशों के सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे प्रधानमंत्री मोदी। 12 और 13 जनवरी 2023 को इसका उद्घाटन किया जाएगा, जिसमें विकसित, गरीब व विकासशील देशों को एक साथ एकत्रित करने की एक बड़ी कोशिश भारत करेगा। इसे नाम दिया गया है वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ। इस नाम से ये बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें हिस्सा लेने के लिए लगभग 120 देशों के लोगों को आमंत्रित किया गया है। इस श्रेणी के कुछ देशों के प्रमुखों के साथ एक बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी करेंगे। इसमें वित्त मंत्री की एक बैठक होगी। प्रधानमंत्री मोदी जिस बैठक की अध्यक्षता करेंगे उसमें भारत यह समझाने की कोशिश करेगा कि इन देशों की विकास यात्रा को और बेहतर कैसे बनाया जा सकता है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में होने वाली बैठक में लोक हितकारी योजनाओं के विकास को किस तरह से वित्तीय सुविधा उपलब्ध कराई जाए इस पर विमर्श किया जाएगा, जबकि विदेश मंत्री एस जयशंकर की अध्यक्षता में होने वाली बैठक का विषय ग्लोबल साउथ देशों की प्राथमिकताओं को सुनिश्चित करने के लिए उठाए जाने वाले कदमों से जुड़ा हुआ होगा। एक अन्य बैठक वन व पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव की अध्यक्षता में होने वाली है, जिसमें पर्यावरण और विकास के बीच सामंजस्य पर चर्चा होगी। सूत्रों ने बताया कि दो दिनों में कुल 10 सत्रों की इसमें बैठक होगी, जो विभिन्न मुद्दों में मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। अब बिहार में जातीय जो गणना हो रही है उसको चुनौती दी गई थी सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका के माध्यम से, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने जल्द सुनवाई के लिए राजी हो गया है। शीर्ष कोर्ट ने मामले को 20 जनवरी को सुनवाई पर लगाने की मंजूरी दे दी है। सुप्रीम कोर्ट में दाखिल याचिका में बिहार में हो रही जातीय गणना को चुनौती देते हुए कहा गया कि गणना जनगणना कराने का अधिकार केंद्र सरकार को है, राज्य सरकार को जनगणना कराने का अधिकार नहीं है। जाति आधारित गणना को मनमानी कार्रवाई बताते हुए इसे तुरंत रद्द करने की बात या मांग की गई है। याचिका बिहार के नालंदा में रहने वाले अखिलेश कुमार ने दाखिल की है। बुधवार को याचिकाकर्ता की ओर से पेश वकील वरुण कुमार सिन्हा ने चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ के समक्ष याचिका का जिक्र करते हुए मामले पर शीघ्र सुनवाई की मांग की। कोर्ट ने आग्रह स्वीकार करते हुए मामले को अगले शुक्रवार यानी 20 जनवरी को सुनवाई पर लगाने के लिए बोला है। नेक्स्ट न्यूज है कि विश्वविद्यालयों की तर्ज पर स्कूलों की भी रैंकिंग तैयार होगी। देखिए, हर माँ बाप ये चाहता है कि हमारा बच्चा अच्छे स्कूल में पढ़े। अच्छे स्कूल से मतलब अब उसे पता चलेगा जब वो रैंकिंग उसकी चेक करेगा। रैंकिंग अभी तक क्या होता था, यूनिवर्सिटी की होती थी जिसमें आई आई I am Bangalore कभी फर्स्ट आता था या साइंस यूनिवर्सिटी फर्स्ट आती थी और आई I T Delhi, इस तरह इस तरीके की यूनिवर्सिटियां प्रथम स्थान द्वितीय स्थान पर आती थी, लेकिन स्कूलों की कोई रैंकिंग नहीं होती थी। अब इस पर केंद्र सरकार नई एजुकेशन पॉलिसी जो है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी एनईपी, उसके तहत जिस तरीके से वो शिक्षा की गुणवत्ता को सुधारने में लगी हुई है, उसी के तहत अब स्कूलों की भी ग्रेडिंग की जाएगी और ये इसके ग्रेडिंग जो है स्कूल स्वयं करके भेजेगा प्रस्ताव, जिसका थर्ड पार्टी के द्वारा ऑडिट कराया जाएगा। अब स्कूल को किस तरीके से किन किन मानकों पर जांचा जाएगा उसके बारे में बताया गया है। स्कूल को की सुरक्षा, मूलभूत ढांचा, सभी विषयों के कक्षावार शिक्षकों की संख्या, वित्तीय स्थिति, इनोवेशन और प्रैक्टिकल क्लासरूम की संख्या, खिलौनों के माध्यम से पढ़ाने और रुचिकर शिक्षा देने से जुड़ी पहल, बच्चों के सीखने की क्षमता में सुधार की स्थिति, स्कूलों का परीक्षा परिणाम व प्रशासनिक क्षमता आदि बिंदुओं को शामिल किया गया है। खास बात यह है कि स्कूलों की रैंकिंग की पूरी व्यवस्था ऑनलाइन ही होगी, जिसमें स्कूलों को ही तय मानकों के तहत जानकारी मुहैया करानी होगी और जैसा मैंने बताया इसमें ऑडिट थर्ड पार्टी द्वारा कराया जाएगा। देश में लगभग 15 लाख स्कूल मौजूद हैं, जिसमें 10 लाख सरकारी और साढ़े तीन से चार लाख स्कूल जो हैं वो प्राइवेट सेक्टर के आते हैं। और इसमें एक पॉइंट ये भी बताया गया है कि बोला गया है कि national assessment and accreditation council grade और NIRF national institutional ranking framework के आधार पर इसकी रैंकिंग की जाएगी। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है कि एफसीआई में भ्रष्टाचार के विरुद्ध सीबीआई ने ऑपरेशन कनक चलाया हुआ है। अगर आपसे एग्जाम में पूछता है कि ऑपरेशन कनक क्या है, तो एफसीआई में मौजूद भ्रष्टाचार के उज, को उजागर करने के लिए सीबीआई द्वारा चलाया गया अभियान। देखिए, कई शिकायतें मिल रही थी, छुटपुट शिकायतें सीबीआई को कि एफसीआई में निचले स्तर से लेके अधिकारी स्तर तक किस तरीके से भ्रष्टाचार फैला हुआ है। जब इसकी जांच की गई तब ये मामला उजागर आया है। और ये जो आप पिक देख रहे हैं नोटों की, ये एक महिला कर्मचारी के वॉशिंग मशीन से मिला हुआ है। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं, जो है बिजनेस पेज से। बिजनेस पेज में हम पहली न्यूज़ ले रहे हैं कि देश में आने वाला है ऑटोमोबाइल इलेक्ट्रिक वाहनों का जमाना, यानी कि जो आने वाला फ्यूचर होगा वो ईवी का होगा, इलेक्ट्रिक व्हीकल का होगा, जिसको ना पेट्रोल से चलाना है ना डीजल से। आप उसको चार्जिंग, उसको चार्ज करिए और अपने सफ़र पर जा सकते हैं। कई गाड़ियां ऐसी हैं जैसे कि मारुति की कॉन्सेप्ट ईवीएक्स ने पेश किया है, जो एक बार यानी कि जिसमें 60 किलोवाट की बैटरी होगी और पूरी तरह से चार्ज होने पर ये 550 किलोमीटर चल सकेगी। उसी तरीके से हुंडई ने लॉन्च किया है आयोनिक 5, जो पूरी तरीके से चार्ज होने पर 631 किलोमीटर चल सकेगी और इसकी कीमत जो है वो 45 लाख रुपए रखी गई है। तो अभी हालांकि इसकी कीमत बहुत, कीमतें बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन आने वाले समय में जब कंपटीशन बढ़ेगा तो कीमतें भी कम होगी। अब ये आयोजन यानी कि हो कहाँ रहा है ऑटोमोबाइल का, ये हो रहा है ग्रेटर नोएडा में, उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में। नेक्स्ट न्यूज़ है, अगले वित्त वर्ष में धीमी हो जाएगी भारत की विकास दर। विश्व बैंक ने यह अनुमान लगाया है 2022-23 के लिए 6.9%, 22-23 के लिए 6.9%, 24-25 के लिए 6.1% और 2023-24 के लिए 6.6% बताया है। कल ही विश्व बैंक ने वैश्विक स्तर पर जो ग्रोथ का परसेंटेज है वो 3 से 1.7% कर दिया और ये बताया है कि विश्व जो है वो मंदी की तरफ बढ़ सकता है। उन्होंने लगभग इसको आधा कर दिया था। कारण बताया था अमेरिका को। अमेरिका की जो वृद्धि है 0.5% रह सकती है पूरे वैश्विक माहौल में, जबकि उसकी, उसकी यानी कि अमेरिका, चीन और फ्रांस इत्यादि जो बड़ी कंट्री हैं, जो मजबूत अर्थव्यवस्था है, उनमें मंदी की वजह से वैश्विक स्तर पर भी मंदी देखने को मिल सकती है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ है, इंटरनेशनल पेज पर सिर्फ एक न्यूज़ है हमारे लिए जिसको हम डिस्कस करेंगे, और वो एक न्यूज़ है, पाक में आर्थिक बदहाली के बीच विश्व बैंक ने दी व्यापक मंदी की चेतावनी। पाकिस्तान भीषण आर्थिक संकट का सामना कर रहा है। आसमान छूती महंगाई से जूझ रहे लोगों की जान पर बन आई है। इस बीच विश्व बैंक ने मंगलवार को पाकिस्तान में व्यापक मंदी की चेतावनी दी है। विनाशकारी बाढ़ और वैश्विक विकास दर में मंदी के कारण विश्व बैंक ने पाकिस्तान की आर्थिक वृद्धि चालू वित्तीय वर्ष के दौरान जून 2022 के अनुमान में 2% तक और धीमी होने का अनुमान लगाया है। डॉन अखबार के में बताया गया है कि विश्व बैंक की ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट में मंगलवार को तीव्र लंबे समय तक चलने वाली मंदी की ओर इशारा किया गया। इसमें जैसा मैंने आपको बताया कि वैश्विक विकास दर एक दशमलव सात प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया है। विश्व बैंक समूह के एक प्रमुख प्रकाशन द्वारा जारी रिपोर्ट में 2024 में पाकिस्तान की जीडीपी विकास दर में सुधार के तीन दशमलव दो प्रतिशत होने का अनुमान लगाया गया है। तो ये आज का नौ जन, सॉरी बारह जनवरी 2023 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।